नमस्कार दोस्तों, the financial talks YouTube channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं इन्फोसिस लिमिटेड द्वारा अनाउंस किए गए डिविडेंड और बायबैक के बारे में। तो यहां पर आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि बायबैक के डिटेल्स क्या है और डिविडेंड के लिए record date क्या रखी है कंपनी ने, एक्स डिविडेंड डेट क्या है, लास्ट डेट क्या है स्टॉक को बाय करने की और डिविडेंड का पेमेंट आपको कब तक मिलेगा। तो सारी की सारी चीजें आज की इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। वीडियो में बने रहिए। तो बिना देरी किए चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और सबसे पहले जानते हैं बायबैक के बारे में। तो यहाँ पर पूरा बायबैक का जो लेटर है उसमें से आपको मैं जिस्ट बता देता हूं कि यहाँ पर कंपनी ने अनाउंस किया है 9200 करोड़ का बायबैक। तो यहाँ पर मैक्सिमम बायबैक की जो साइज रहने वाली है वो 9200 करोड़ रहने वाली है और जो स्टॉक की प्राइस है वो 1750 रुपए पे जो कंपनी है वो बायबैक का अनाउंसमेंट किया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अभी जो करंट स्टॉक प्राइस है वो है तेरह सौ तिरसठ रुपए तीस पैसे। तो यहाँ पर अभी तेरह सौ तिरसठ रुपए से 1750 रुपए तक की प्राइस जो है वो जा सकती है। तो यहाँ पर मैक्सिमम बायबैक जो प्राइस है वो 1750 रुपए है। करंट स्टॉक की प्राइस तेरह सौ तिरसठ रुपए के आसपास चल रही है। यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट बात देखने की है वो ये है कि ये जो होने वाला है ये ओपन मार्केट के थ्रू होने वाला है। यहाँ पर कंपनी टेंडर नहीं कर रही है, यहाँ पर ओपन मार्केट के थ्रू ये शेयर बायबैक होने वाला है। तो यहाँ पर पता लग गया आपको कि तेरह सौ तिरसठ रुपए की करंट प्राइस है और जो बायबैक होने वाला है 1750 रुपए का और जो एग्रीगेट अमाउंट है वो है बेसिकली 9200 करोड़। तो अब बात कर लेते हैं कंपनी के कुछ फाइनेंशियल्स के बारे में और उसके बाद फिर देखेंगे हम डिविडेंड के डिटेल्स। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो बैलेंस शीट अगर हम देखें तो बैलेंस शीट में मैंने बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को लिया है। जैसे कि बात करते हैं पहला रिजर्व एंड सरप्लस की। तो यहाँ पर देखिए 2017 में छियासठ हजार करोड़ का सरप्लस था, उसके बाद 2018 में बासठ हजार करोड़ का, उसके बाद साठ हजार पांच सौ करोड़, फिर साठ हजार एक सौ करोड़ और उसके बाद sixty nine thousand four hundred one crore. तो यहाँ पर किसी भी कंपनी का जो रिजर्व एंड सरप्लस देखा जाता है वो देखा जाता है कि ये बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा है, ये कंसिस्टेंट है कि नहीं है। तो यहाँ पर अगर बात करें इन्फोसिस का तो रिजर्व एंड सरप्लस बहुत ज्यादा है और ये वही रिजर्व एंड सरप्लस होता है जिसमें कंपनी आपको डिविडेंड देती है, बोनस देती है या फिर शेयर बायबैक करती है। और यहाँ पर अगर बात करें लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स की या शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स की, तो यहाँ पर कंपनी के ऊपर कोई भी कर्ज नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये सारा का सारा जीरो है। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट की बात करते हैं तो यहाँ पर देखेंगे कि 2018 में सोलह हजार करोड़ का था, उसके बाद 15,000 करोड़, 13,000 करोड़, यहाँ पर देखेंगे 17,612 करोड़ का कैश और कैश इक्विवेलेंट कंपनी के पास है। अब बात कर लेते हैं अगर प्रॉफिट एंड लॉस की, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस जो है वो बेसिकली कंटिन्यूअस कंपनी का बढ़ा है। 59,000 करोड़ का है, 61,000 करोड़, 73,000 करोड़, 79,000 करोड़, 85,900 करोड़। तो यहाँ पर जो रेवेन्यू है वो कंटिन्यूअस ईयर ऑन ईयर बढ़ा है। और अगर बात करें एक्सपेंसेस की, तो यहाँ पर एक्सपेंसेस भी आपको देखने जरूरी हैं कि कंपनी का एक्सपेंसेस ड्रास्टिकली तो नहीं बढ़ रहा है कहीं उसका रेवेन्यू जो है वो घटता जाए और एक्सपेंसेस बढ़ते जाए, तो ये चीज ध्यान रखना बहुत जरूरी होता है। तो यहाँ पर अगर पिछले साल के कंपेयर में अगर आप देखो तो इकसठ हजार करोड़ के कंपेयर में 63,902 करोड़ हुआ है। तो यहाँ पर उस हिसाब से रेवेन्यू देखिए, रेवेन्यू भी बहुत ज्यादा शूटअप हुआ है। तो अगर प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे कि कंपनी का प्रॉफिट जो है वो कंटिन्यूअस बढ़ता जा रहा है। यहाँ पर तेरह हजार करोड़ से सोलह हजार करोड़ हुआ था उन 2019 में, चौदह हजार करोड़ जरूर हो गया था, लेकिन उसके बाद वापस से पंद्रह हजार करोड़ और फिर अभी इस साल जो है वो अट्ठारह हजार करोड़ का प्रॉफिट जो है वो कंपनी को हुआ है। बात कर लेते हैं अगर कैश फ्लो की, तो यहाँ पर अगर आप कैश फ्लो देखेंगे तो नेट कैश फ्लो है फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज, वो बेसिकली कंटिन्यूअस कंपनी का बढ़ता जा रहा है। दस हजार चार सौ अठहत्तर करोड़ से बढ़ते बढ़ते पंद्रह हजार पांच सौ बहत्तर करोड़ का आ गया। 2021 के आंकड़े अभी हमारे पास नहीं है, जैसे अपडेट होंगे तो आगे आने वाले वीडियोस में आपको बता दिए जाएंगे। यहाँ पर बात कर लेते हैं net cash used in investing activity, तो यहाँ पर आपको माइनस से घबराने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर इन्वेस्टिंग में अगर कोई कंपनी पैसा डालती है, यानी कि सपोज करो कि कोई इन्वेस्टमेंट कंपनी ने करी है तो वो कंपनी से पैसा बाहर जा रहा है तो उसको नेगेटिव से डिनोट किया जाता है। अब बात कर लेते हैं की रेशियोज की, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो बेसिक ईपीएस जो है, अर्निंग पर शेयर जो है वो कंपनी का पहले 60 था, फिर 71 हुआ, 33, 36 और अभी 42। तो यहाँ पर कंसिस्टेंट होना चाहिए अर्निंग पर शेयर, या फिर अर्निंग पर शेयर जो है वो बढ़ते रहना चाहिए। बात कर लेते हैं अगर रिटर्न ऑन इक्विटी की, तो अगर आप पिछले पांच साल का रिटर्न ऑन इक्विटी देखेंगे तो लगभग वो 20% से ऊपर है। यहाँ पर देखिए 20% है, 25%, 23%, 24% और फिर इस साल 25% रहा है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करें तो यहाँ पे रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड जो है वो बहुत ही बेहतरीन है। अगर आप देखेंगे कि मार्च 2018 से 31% से ऊपर चल रहा है, तो अभी जो इस साल है वो 32.23% है। और डेट टू इक्विटी रेशियो की बात करें तो यहाँ पर डेट टू इक्विटी रेशियो जो है वो है जीरो। और यहाँ पर अगर बात करें प्राइस टू बुक वैल्यू की, तो यहाँ पर अगर आप देख सकते हैं कि प्राइस टू बुक वैल्यू जो है वो कंटिन्यूअस बढ़ती जा रही है। ये काफी अच्छे साइन है कंपनी के लिए, और जैसा कि आप इन्फोसिस के नाम से ही जानते हैं तो फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी है। तो अब बात कर लेते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो यहाँ पर अगर आप शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो जो प्रमोटर की होल्डिंग है वो बेसिकली बीच में एकदम से इन्होंने अप करी थी और उसके बाद वापस से सितंबर क्वार्टर से अगर बात करें तो 12.95% जो है वो मेंटेन कर रखी है। शेयर कोई भी प्लेज नहीं है, यहाँ पर आप देख सकते हैं जीरो है बिल्कुल। एफआईएस की जो होल्डिंग है वो कंटिन्यूअस जो है वो बढ़ती जा रही है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, जबकि डीआईएस की होल्डिंग जो है वो घटती जा रही है। तो यहाँ पर आप देखिए कि एफआईएस बढ़ा रहे हैं, डीआईएस जो है घटा रहे हैं और पब्लिक की होल्डिंग भी धीरे धीरे यहाँ पर बढ़ती है और यहाँ पर आपको दिखती है 30.92% के आसपास। अब बात कर लेते हैं डिविडेंड के बारे में, तो यहाँ पर डिविडेंड जो है कंपनी ने अनाउंस किया है 14 अप्रैल 2021 को पंद्रह रुपए प्रति शेयर का डिविडेंड जो है वो कंपनी आपको देने वाली है। अगर बात कर लेते हैं इसकी ex-date और record date की, तो कंपनी ने जो record date रखी है वो रखी है 1 जून दो हजार इक्कीस। इस तरह से जो एक्स डिविडेंड डेट है वो बन जाएगी इकतीस मई 2021। और क्योंकि ये सैटरडे संडे उनतीस तीस को, तो आपके पास जो लास्ट डेट इस स्टॉक को बाय करने की है वो है 28 मई 2021। तो 28 मई 2021 को आप इस स्टॉक को अगर बाय करते हैं या फिर इससे पहले अगर आप इस स्टॉक को बाय करके रखते हैं तो आप डिविडेंड के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। लेकिन अगर आप 28 मई के बाद में इस स्टॉक को बाय करते हैं तो आपको डिविडेंड नहीं मिलेगा। अब बहुत सारे लोगों का सवाल आता है कि हम कब इसे सेल करें। तो देखिए, अगर आपको जो डिविडेंड है वो आपके बैंक अकाउंट में चाहिए कि कंपनी जब भी आपको डिविडेंड पे करे तो वो डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट में आ जाए, तो एटलीस्ट आपको record date तक होल्ड रखिए, या तो record date को सेल कीजिए, record date के बाद में सेल कीजिए, ज्यादा बेटर है। एक्स डिविडेंड डेट के दिन आप सेल मत कीजिए अगर आपको डिविडेंड आपके बैंक अकाउंट में चाहिए तो। अब बात कर लेते हैं करंट स्टॉक की प्राइस की, तो हम पहले भी देख चुके हैं तेरह सौ तिरसठ रुपए के आसपास की प्राइस चल रही है। और बात करें एक्चुअल payment date की, तो आपको 25 जून 2021 तक आपको पेमेंट जो है वो मिल जाएगा। तो आपको वेट करना है 25 जून 2021 तक। अगर आपको 25 जून 2021 तक पेमेंट नहीं मिलता है तो आप क्या कर सकते हैं, इसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगा, तो आप उस वीडियो को जाके देख सकते हैं कि किस तरह से आपको कंपनी को कॉन्टेक्ट करना है ताकि आप डिविडेंड के लिए उनसे बात कर सके और डिविडेंड जो है वो रिसीव कर सके। तो I hope यहाँ पर आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इसी तरह के वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।